14 सितंबर 14 सितंबर दिन है आज राधाश्टमी का राधाश्टमी की पाउन पार पर ये दर्शन कर रहे हैं आप स्री रवनाजी मंदिर ग्रामने वरू जोट वड़ा जेप पुरा रिस्तान के ये रवनाजी महरता विशाल मंदिर जैसे हमने पहले बताया ये मंदिर जहां पर असाध्य रोग पीले का ज्ढ़ा लगता है जी हां पीले का ज्ढ़ा वो विश्यनिवार और रविवार को सिर्फ दो ज्ढ़े की काफी है पीले की रोग को मिटाने के लिए यहां पर आते हैं बहुत दूर दूर से पीलिया रोगी और उनका रोग दूर होता है स्री रवनाजी की करपा से तब ही तो कहते हैं कि पीलिया रोग महा दुगदाई पलमेहरे स्री रवराई जी हां आज राधास्टमी के पाउन पार उपर यहां पर सजाया गया है इस रवनाजी के दर्वार को यह जहां की है स्री रवनाजी महाराज की यहां के पुजारी है स्री असोग जी शर्मा जो देते हैं यहां पर जाड़ा और उनके पूरवज भी करते आए हैं इसकी सेवा एक अगाज शक्ती है यहां पर एक वरदान है यहां पर जिससे पीले का रोग जड़ से गाइब हो जाता है इस इस्तान पर डॉक्टर्स ने भी रेफर किया है अपने पैसेंटों को यहां तक ही डॉक्टर्स ने भी आकर यह यहां जाड़ा लगाया है और वो हुए हैं ठीक ऐसे है स्री रगनाज जी का मंदिर और जहां पर आज राधाष्ट में का पाउन परू मनाया जा रहा है और इस만 साथ आप उसके दर्सन भी कर पा रहे हैं स्री रगनाज जी का मंदिर बहुत समय से यहां पर इस्तापित है एक छोटा सा ग्राम निवारू जेपुर के मुखे रोडवेज बसे स्टेंड से मात्र 12 किलोमेटर की दूरी परिस्तित है यहाँ पर प्राते 6 बजे से ज़ाड़ा प्रारंब होता है और यहाँ पर जब तक पी लियारो के रोगे कत्रित रहते हैं तब तक ज़ाड़ा लगता है जी हाँ यहाँ यह मात्र 12 किलोमेटर की दूरी पर जेपुर के मुखे बस्टेंड सिंदी केम से साथियार्श अब तर्शन कर रहे हैं राधाष्ट में के परोपर स्री रगनाजी म महराची